सरदियो में चिलगोजा खाने के ये फ़ायदे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। दुनिया के सबसे महंगे ड्राई फ्रूट्स में से एक है चिलगोजा। ये पाँच से छः हज़ार रुपये किलो मिलता है। असल में ये ड्राई फ्रूट जंगलों में चीड़ जैसे किसी पेड़ से निकलता है। भारत में कुछ पहाड़ी क्षेत्रों में ये पाया जाता है, लेकिन मुख्य रूप से ये चीन, पाकिस्तान और में पाया जाता है। इसकी तासीर गर्म होती है। इसे खाने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। साथ ही इस ड्राई फ्रूट को खाने से आप सर्दी, जुकाम समेत कई बीमारियों से बचे रह सकते हैं। इसके अलावा भी इस ड्राई फ्रूट के कई फ़ायदे हैं। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूं आपके साथ सरदियो में चिलगोजा खाने के दस बड़े फ़ायदों के बारे में। वीडियो के लास्ट में हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी बात करेंगे और किन लोगों को चिलगोजा नहीं खाना चाहिए इस बारे में भी बात करेंगे। तो फ्रेंड, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। फ्रेंड, चलिए आइए बात कर लेते हैं सरदियो में चिलगोजा खाने के दस बड़े फायदों के बारे में। नंबर वन, आयरन की कमी में खाएं चिलगोजा। चिलगोजा जो दुनिया के कुछ महंगे ड्राई फ्रूट्स में से एक है, आपके शरीर में आयरन की कमी को दूर कर सकता है। ये आपके शरीर में खून बढ़ता है और एनीमिया जैसी बीमारी से बचाता है। रोज़ाना बस पाँच चिलगोजा खाना भी आपको इस बीमारी से बचा सकता है और हीमोग्लोबिन को बैलेंस रखने में मदद कर सकता है। नंबर टू, दिल के लिए फ़ायदेमंद। दिल के लिए ये ड्राई फ्रूट कई प्रकार से फ़ायदेमंद है। ये कैल्शियम और मैग्नीशियम से भरपूर हैं और आपके हार्ट हेल्थ हेल्दी रखता है। ये आपके ब्लड वेसल्स को खोलता है, ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाता है। इस प्रकार से ये दिल के मरीजों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। नंबर थ्री, ब्रेन हेल्थ के लिए अच्छा है। ब्रेन हेल्थ को बेहतर बनाने में ये ड्राई फ्रूट कई प्रकार से फ़ायदेमंद है। ये ओमेगा थ्री से भरपूर है और आपके ब्रेन हेल्थ को बेहतर बनाता है। ये आपके सोचने और समझने की क्षमता को सही करता है और फिर इसका एंटीऑक्सीडेंट्स सेलुलर स्ट्रेस और सूजन को कम करता है। इस प्रकार से ये ब्रेन को हेल्दी रखने में मददगार है। नंबर फोर, कैंसर जैसी जानलेवा और ख़तरनाक बीमारी से बचाने में चिलगोजा फ़ायदेमंद होता है। pine nuts में रेस्वेराट्रॉल एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कैंसर का रिस्क कम करने में मददगार हो सकता है। नंबर फाइव, कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार। चिलगोजा दिल की सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। यह कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में सहायक होता है। इसमें पॉली अनसेचुरेटेड फैट पाया जाता है जो कोलेस्ट्रॉल घटाकर दिल की बीमारियों का खतरा कम कर सकता है। नंबर सिक्स, डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद। एक्सपर्ट्स के अनुसार चिलगोजे में मौजूद न्यूट्रिशन से डायबिटीज़ का खतरा कई गुना तक कम हो सकता है।
इसमें मौजूद कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम जैसे मिनरल्स डायबिटीज़ के रिस्क कम कर सकते हैं। नंबर सेवन, हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद। चिलगोजे में ओमेगा सिक्स फैटी एसिड मौजूद होता है, जो हड्डियों को मजबूत बनाने के साथ ही गठिया जैसे रोग से आराम दिला सकता है। इसमें कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। नंबर एट, गर्भवती महिलाओं के लिए। गर्भावस्था में महिलाओं को अतिरिक्त देखभाल और खान पान की आवश्यकता होती है। ऐसे में आयरन से युक्त चिलगोजे का सेवन गर्भवती महिला के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि इसके सेवन से उनके शरीर में खून की कमी को रोका जा सकता है। साथ ही अमीनो एसिड युक्त चिलगोजा खाने से भ्रूण के स्वस्थ विकास में भी सहायता मिलती है। नाइन, इम्यूनिटी को मजबूत करे। रोगों से लड़ने के लिए हमारे शरीर की इम्यूनिटी का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। प्रतिरक्षा प्रणाली के सही न होने से हम जल्द ही रोगों की चपेट में आ सकते हैं। ऐसे में जिंक के साथ साथ ढेरों पोषक तत्वों से युक्त चिलगोजे का सेवन आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बेहतर बना सकता है, जिससे आपके शरीर को अंदरूनी ताकत मिलती है। टेन, वज़न घटाने में मददगार। इसमें पिनोलेनिक एसिड होता है। यह एसिड भूख को नियंत्रित कर वज़न को कम करने में मददगार है। दिन में कितने चिलगोजे खाने चाहिए? आमतौर पर एक दिन में पाँच से छः चिलगोजे खाने की सलाह दी जाती है। अगर आप बच्चों को चिलगोजा खिला रहे हैं तो उन्हें दो या तीन चिलगोजे ही खिलाएं। फ्रेंड्स, चलिए आइए बात कर लेते हैं चिलगोजा किन लोगों को नहीं खाना चाहिए। अगर आपको नट से एलर्जी है तो चिलगोजा खाने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। प्रेग्नेंट महिलाओं को चिलगोजा खाने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। चिलगोजे की तासीर गर्म होने के कारण ज़्यादा खाने से पेट से जुड़ी दिक्कतें हो सकती हैं। ज़्यादा मात्रा में चिलगोजा खाने से स्किन और दिल से जुड़ी बीमारियां हो सकती हैं। चिलगोजे में मौजूद ओमेगा सिक्स एलर्जी का कारण बन सकता है। चिलगोजे में मौजूद जिंक की मात्रा ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से मतली, उल्टी, भूख की कमी और पेट में ऐंठन, दस्त और सिरदर्द हो सकता है। चिलगोजे में मौजूद vitamin A, vitamin E, vitamin K का ज़्यादा सेवन कर शरीर में टॉक्सिन्स बनने के कारण बन सकता है। चिलगोजा खाने का सही तरीका क्या है? चिलगोजे को कच्चा या भूनकर खाया जा सकता है। चिलगोजे को रात भर पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट खाया जा सकता है। चिलगोजे को दूध के साथ खाया जा सकता है। चिलगोजे को सलाद की ड्रेसिंग, बिस्किट्स या सब्जी के साथ भी मिलाकर खाया जा सकता है। चिलगोजे के तेल में तलकर सलाद का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। फ्रेंड्स, चलिए ये बात कर लेते हैं चिलगोजा खाने के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। चिलगोजा खाने के कई फ़ायदे हैं, लेकिन ज़्यादा मात्रा में चिलगोजा खाने से कुछ आपको साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान भी हो सकते हैं। चिलगोजे में कैलोरी की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए ज़्यादा मात्रा में खाने से वज़न बढ़ सकता है। चिलगोजे की तासीर गर्म होती है, इसीलिए ज़्यादा खाने से पेट से जुड़ी दिक्कतें हो सकती हैं। चिलगोजे की गिरी देर से पचती है। चिलगोजे में vitamin A, vitamin E, vitamin K होता है, इसीलिए ज़्यादा मात्रा में खाने से शरीर में टॉक्सिन्स बन सकते हैं।
ऐसे में कभी भी अधिक मात्रा में चिलगोजा ना खाएं। चिलगोजा में कैलोरी की मात्रा ज़्यादा होती है, इसमें फैट कंटेंट भी होता है, इसीलिए ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करने से वज़न बढ़ सकता है या फिर मोटापा ट्रिगर हो सकता है। फ्रेंड्स, एक सही मात्रा में ही इसका उपयोग करें जिससे कि आपकी हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद हो सके। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। Thanks for full watching, bye bye and take care all of you.